ओम तत सत श्री गनेशाय नमह श्रीमद भागवत महापुराणम द्वितिय इसकंदह दूसरा इसकंद अथा प्रतमो ध्याय पहला अध्याय ध्यान विधि और भगवन के विराट स्वरूप का वर्णन ओम नमो भगवते वासुदेवाय श्रीमद भागवत महापुराणम का दूसरा इसकंदह आरंब होता है श्री शुकदेव जी ने कहा परिक्षित वर्यानेशते प्रश्नह कुतो लोकहितम द्रिप आत्मवित्सम्मत हपुन्साम श्रोतव्यादेशुयः परह परिक्षित तुम्हारा लोकहित के लिए किया हुआ यह प्रश्न बहुत ही उत्तम है मनुश्यों के लिए जितने भी बाते सुनने स्मर्ण करने या कीर्टन करने की है उन सब में यह श्रेष्ट है आत्मग्यानी महापुरुष ऐसे प्रश्न का बड़ा आधर करते हैं राजेंद्र जो ग्रिहस्थ घर के कामदंदों में उलजे हुए हैं अपने स्वरूप को नहीं जानते उनके लिए हजारों बातें कहने सुनने एवं सोचने करने की रहती हैं उनकी सारी उम्र योई बीत जाती हैं उनकी राथ नीद या इस्प्रिप्रसंग में कटती हैं और दिन धन की हाय हाय या कुटुम्भियों के भरण पोशन में समात हो जाती है संसार में जिने अपना अत्यंत गनिष्ट संबंदी कहा जाता है वे ये शरीर, पुत्र, स्त्री, आदी कुछ नहीं हैं असत हैं परंत जीव उनके मोह में ऐसा पागल सा हो जाता है कि रात दिन उनको मृत्यू का ग्रास होते देख कर भी चेतता नहीं इसलिए परिक्षित जो अभय पद को प्राप्त करना चाहता है उसे तो सर्वात्मा, सर्वशक्तिमान, भगवान श्री कृष्ण की ही लीलाओं का श्रवण, कीर्तन और स्मर्ण करना चाहिए मनुष्य जन्म का यही और इतना ही लाब है कि चाहे जैसे हो ज्यान से, भक्ती से, अथवा अपने धर्म की निष्ठा से जीवन को ऐसा बना लिया जाए कि मृत्यू के समय भगवान की इस मृत्य हवश्य बनी रहे एतावान सांख्ययोगा ब्याम स्वधर्म परिनेष्ठया जन्मलाबह परह पुंसा मन्ते नारायन स्मृति परिक्षिक जो निर्गुण स्वरूप में इस्तित हैं एवं विदी निशेद की मरियादा को लांग चुके हैं वे बड़े बड़े रिशी मुली भी प्रायह भगवान के अनंत कल्यान में गुणगणों के वर्णन में रमे रहते हैं द्वापर के अन्त में इस बगवद रूप अथवा वेद तुल्य श्रीमद भागवत नाम के महापुराण का अपने पिता श्री कृष्ण द्वैपायन से मैंने अध्यान किया था राजर्शे मेरी निर्गुण स्वरूप परमात्मा में पूर्ण निश्ठा है फिर भी भगवान श्री कृष्ण की मदुर लिलाओं ने बलात मेरे फ्रदय को अपनी और आकर्शित कर लिया यही कारण है कि मैंने इस पुराण का अध्यान किया बोलिये श्रीमद भागवत महापुराण की जय तुम भगवान के परमभक्त हो इसलिए तुमें मैं इसे सुनाऊंगा जो इसके प्रती शद्धा रखते हैं उनकी शुद्ध चित्त वृत्ती भगवान श्री कृष्ण के चरणों में अनन्य प्रेम के साथ बहुत शिग्र लग जाती है जो लोग लोग या परलोग की किसी भी वस्तु की च्छा रखते हैं या इसके विपरीत संसार में दुख का अनुभव करके जो उससे विरक्त हो गए हैं और निर्भय मोक्ष पद को प्राप्त करना चाहते हैं उन सादकों के लिए तथा योग संपन्न सिध्ध ज्यानियों के लिए भी समस्त शास्त्रों का यही निर्णय है कि वे भगवान के नामों का प्रेम से संकीर्तन करें अपने कल्यान सादन की ओर से असावधान रहने वाले पुरुष की वर्षों लंबी आयू भी अंज्यान में ही व्यर्थ बीत जाती है उससे क्यालाब सावधानी से ग्यान पूर्वक बिताई हुई घड़ी दो घड़ी भी श्रेष्ट है क्योंकि उसके द्वारा अपने कल्यान की चेश्टा तो की जा सकती है राजर्शी खटवांग अपनी आयू की समाप्ती का समय जानकर दो घड़ी में ही सब कुछ त्याग कर भगवान के अभयपद को प्राक्त हो गए परिक्षित अभी तो तुम्हारे जीवन की अवधी साथ दिन की है इस बीच में ही तुम अपने प्रमकल्यान के लिए जो कुछ करना चाहिए सब कर लो पुलिए भक्तवत्सल भगवान की जय मृत्यू का समय आने पर मनुष्य घबराये नहीं उसे चाहिए कि वह वैराग्य के शस्त्र से शरीर और उसे सम्मंद रखने वालों के प्रती ममता को काट डाले धैरिय के साथ घर से निकल कर पवित्र तीर्थ के जल में स्नान करे और पवित्र तथा एकांत स्थान में विदि पूर्वक आसन लगाकर बैठ जाये तत पश्चात परम पवित्र अ उम इन तीन मात्राओं से युक्त प्रणव का मन ही मन जप करे प्राण वायू को वश में करके मन का दमन करे और एक प्षण के लिए भी प्रणव को न भूले बुद्धी की सायता से मन के द्वारा इंद्रियों को उनके विशेयों से हटा ले और कर्म की वासनाओं से चंचल हुए मन को विचार के द्वारा रोक कर भगवान के मंगल में रूप में लगाए इस्थिर चित्त से भगवान के श्री विग्रह में से किसी एक अंग का ध्यान करे इस प्रकार एक एक अंग का ध्यान करते करते विशेय वासना से रहित मन को पूर्ण रूप से भगवान में ऐसा तल्लीन कर दे कि फिर और किसी विशय का चिंतन ही न हो वही भगवान विश्णु का परमपद है जिसे प्राप्त करके मन भगवत प्रेम रूप आनंद से भर जाता है यदि भगवान का ज्यान करते समय मन रजोगुन से विक्षिप्त या तमोगुन से मूड हो जाए तो गबराये नहीं धैरी के साथ योग धारणा के द्वारा उसे वश्मे करना चाहिए क्योंकि धारणा उक्त दोनों गुणों के दोशों को मिटा देती है धारणा इस्तिर हो जाने पर ध्यान में जब योगी अपने परम मंगल में आश्रे भगवान को देखता है तब उसे तुरंत ही भक्ति योग की प्राक्ति हो जाती है परिक्षित ने पूछा ब्रह्मन धारणा किस साधन से और किस वस्तू में किस प्रकार की जाती है और उसका क्या स्वरूप माना गया है जो शीग्र ही मनुष्य के मन का मैल मुटा देती है सिशुक देव जी ने कहा परिक्षित आसन श्वास आसक्ति और इंद्रियों पर विजय प्राप्त करके फिर बुद्धी के द्वारा मन को भगवान के स्थूल रूप में लगाना चाहिए यह कार्य रूप संपूर्ण विश्व जो कुछ कभी था है होगा सब का सब जिसमें दीख पड़ता है वही भगवान का स्थूल से स्थूल और विराट शरीर है जल, अगनी, वायू, आकाश, अहंकार, महत्तत्व और प्रकृति इन साथ आवरणों से घिरे हुए इस ब्रहमांड शरीर में जो विराट पुरुष भगवान है वे ही धारणा के आश्रे हैं उनी की धारणा की जाती है तत्वग्य पुरुष उनका इस प्रकार वरणन करते हैं पाताल विराट पुरुष के तलवे हैं उनकी एडियां और पंजे रसातल हैं दोनों गुल्प एडी के उपर की गांठे महातल हैं उनके पैर के पिंडे तलातल हैं विश्वमूर्ती भगवान के दोनों गुटने सुतल हैं जांगे वितल और अतल हैं पेडू भूतल हैं और परिक्षित उनके नाभी रूप तरोवर को ही आकाश कहते हैं आदि पुरुष परमात्मा की छाती को स्वर्ग लोक, गले को महर लोक, मुख को जन लोक, ललाट को तपो लोक कहते हैं उन सहस्र सिरवाले बगवान का मस्तक समुवही सत्यलोक है इंद्रादी देवता उनकी भुजाएं हैं इस दिशाएं कान और शब्द शवनेंद्रिय है दोनों अश्विनी कुमार उनकी नासिका के छिद्र हैं गंध घ्राणेंद्रिय है और धदकती हुई आग उनका मुख है भगवान विश्णु के नेत्र अंतरिक्ष है उनमें देखने की शक्ती सूर्य है दोनों पलकें रात और दिन हैं उनका ब्रूबिलास ब्रह्मलोक है तालू जल है और जीवार रस वेदों को भगवान का ब्रह्मरंद्र कहते हैं और यम को दादें सब प्रकार के स्नेह दांत हैं और उनकी जगन मोहिनी माया कोई उनकी मुसकान कहते हैं यह अनन्त स्रष्टी उसी माया का कटाक्ष विक्षेप है लज्जा उपर का होट और लोब नीचे का होट धर्म इस्तन और अधर्म भीठ है प्रजापती उनके मुत्रेंदिया हैं मित्रा वरुन अंड कोश हैं समुद्र कोख है और बड़े बड़े परवत उनकी हदियां हैं राजन विश्वमूर्ती विराठ पुरुष की नाडियां नडियां हैं विक्ष रोम हैं परम प्रबल वायू श्वास है आल उनकी चाल है और गुनों का चक्कर चलाते रहना ही उनका कर्म है परिक्षित बादलों को उनके केश मानते हैं संध्या उन अनंत का वस्त्र है महात्माओं ने अव्यक्त मूल प्रकृती को ही उनका रदय बतलाया है और सब विकारों का खयाना उनका मन संध्रमा कहा गया है महात्त्व को सरवात्मा भगवान का चित्त कहते हैं और रुद्र उनके अहंकार कहे गए हैं घोडे, खचर, उंट और हाथी उनके नख हैं बन में रहने वाले सारे म्रिग और पशु उनके कटी प्रदेश में इस्थित हैं तरह तरह के पक्षी उनके अद्भुत रचना कौशल हैं स्वायम्भुव मनु उनकी बुद्धी हैं और मनु की संतान मनुश्य उनके निवास इस्थान हैं गंधर्व, विद्याधर, चारण और अपसरायन उनके शडज आदिस्वरों की स्मृति हैं दैतिय उनके वीरिय हैं ब्राहमन, मुख, छत्रिय पुजाएं वैश, जंगाएं और शूद्र उन विराठ पुरुष के चरण हैं विविद देवताओं के नाम से जो बड़े बड़े द्रव्यमय यग्य किये जाते हैं वे उनके कर्म हैं परिक्षित विराठ भगवान के इस्तूल शरीर का यही स्वरूप है तो मैंने तुम्हें सुना दिया बोले विराठ भगवान की जय इसी में मुमुक्षों पुरुष बुद्धी के द्वारा मन को इस्तिर करते हैं क्योंकि इससे बिन्न और कोई वस्तू नहीं है जैसे स्वपन देखने वाला स्वपन अवस्ता में अपने आपको ही विविद्पदार्तों के रूप में देखता है वैसे ही सब की बुद्धी वृत्तियों के द्वारा सब कुछ अनुभव करने वाला कि सरवांतर्यामी परमात्मा भी एक ही है उन सत्य स्वरूप आनंद निदि भगवान का ही भजन करना चाहिए अन्य किसी भी वस्तु में आसकती नहीं करनी चाहिए क्योंकि यह आसकती जीव के अधह पतन का हेत्व है पुलिबक्तवत्सल भगवाने की जय नारैन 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 नारैन